hyderabad में दो करोड़ अस्सी लाख रुपए मालियाती एक हजार तीन सौ किलो गांजा हुआ जब्त, दो अफराद हुए गिरफ्तार। बजाज इलेक्ट्रॉनिक्स से सत्तर लाख रुपए मालियाती चार सौ बत्तीस मोबाइल फोन्स की दो सारिक भी हुए गिरफ्तार। hyderabad में गांजा की स्मगलिंग में मसरूफ बैन रियासती गैंग का पुलिस ने पर्दाफाश किया है। Commissioner police Rachakonda police commissionerate mister Mahesh Bhagwat ने बताया कि गांजे की गैर कानूनी स्मगलिंग में मसरूफ दो अफराद को हयात नगर पुलिस ने तहवील में ले लिया है। उन्होंने बताया कि गिरफ्तार किए गए इन दोनों गांजा स्मगलर्स का ताल्लुक रियासत मध्य प्रदेश से है और उनकी शनाख्त चंद्रेश और नरेंद्र के तौर पर की गई है। कमिश्नर पुलिस राचकोंडा महेश भागवत ने बताया कि आंध्र प्रदेश के मशरक़ी गोदावरी जिला के मारेटपल्ली से बड़ी मिकदार में गांजे की मुंतकली की खुफिया और मुसद्दका इत्तला के बाद उन्हें हयात नगर के बी संधि जंक्शन के करीब पकड़ लिया गया। कमिश्नर पुलिस ने बताया कि इन दोनों के कब्जे से तकरीबन दो करोड़ अस्सी लाख रुपए मालियाती एक हजार तीन सौ किलो गांजा जब्त किया गया है। उन्होंने बताया कि इस मामले का अहम मुलजिम मशरकी गोदावरी जिला का साकिन पेंटाराव मफरूर है। कमिश्नर पुलिस ने कहा कि वो दीगर कदीम केसों में भी पुलिस को मतलूब है। कमिश्नर पुलिस ने बताया कि आंध्र प्रदेश में ऑपरेशन प्रियरतन के नाम पर गांजे की काश्त को रोकने के लिए वहां के ओहदेदार कार्रवाइयों में मसरूफ है। उन्होंने इंकशाफ किया कि वहां दस हजार एकड़ अराजी पर गांजे की काश्त की जा रही है। दूसरी जानिब कमिश्नर पुलिस रचकोंडा ने बताया कि गुज़िश्ता माह सितंबर में hyderabad के बजाज इलेक्ट्रॉनिक्स शोरूम से सत्तर लाख रुपए मालियाती मुख्तलिफ कंपनियों के चार सौ बत्तीस मोबाइल फोन की सरक़े में मुलव्विस दो अफराद को कामयाब तहकीकात के बाद गिरफ्तार कर लिया गया है। कमिश्नर पुलिस ने बताया था कि सीसीटीवी कैमरा फुटेज में देखा गया था इन सारिकों ने नकाब पहनकर ये चोरी की वारदात अंजाम दी थी। इस सिलसिले में अहम मुलजिम को झारखंड के शबलीगंज से और एक मुलजिम को मगरबी बंगाल से गिरफ्तार किया गया है।